हाउस है। कहां है ये फार्म हाउस? दिल्ली में। दिल्ली में कहां है? मेहरौली में है। कितना बड़ा है फार्म हाउस? चार दशमलव छह नौ एकड़, लगभग पांच एकड़ का ये फार्म हाउस है। और इस फार्म हाउस में कौन रहते हैं, कौन मालिक है फार्म हाउस के? राहुल जी और प्रियंका जी, भाई बहन दोनों इस पांच एकड़ के फार्म हाउस के मालिक है। और इस फार्म हाउस का नाम क्या है? <laughs> ये फार्म हाउस का नाम भी उन्होंने इंदिरा फार्म हाउस रखा है। मतलब उस फार्म हाउस, अपने घर का फार्म हाउस का नाम भी अपने परिवार के नाम पे रखा है, इंदिरा फार्म हाउस। और इस फार्म हाउस को 2013 में रेंट पे दिया जाता है। और रेंट पे किसको दिया जाता है? Financial technologies India limited FTIL को रेंट पे दिया जाता है। और ये जो रेंट पे दिया जाता है एफटीआईएल को, ये एफटीआईएल क्या है? एफटीआईएल एक ऐसी कंपनी है जो national spot exchange limited NSEL की फॉरवर्डिंग कंपनी है, सपोर्टिंग कंपनी है। ये एनएसईएल एक कंपनी है जिसको ये एफटीआईएल ये सपोर्ट करती है। एनएसईएल मैंने इसलिए कहा क्योंकि आप सबको याद होगा एनएसईएल एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। आप सबको याद होगा 2013 के अंदर भगदड़ मची थी देश में एनएसईएल स्कैम के कारण, नेशनल स्पॉट एक्सचेंज लिमिटेड। अब ये एफटीआईएल को जो दिया गया, कितने में दिया गया किराए पे? भाई बहन ने कितने में किराए पे दिया? 6.7 लाख रुपीस पर मंथ, 6.7 लाख रुपया प्रति महीने के किराए पे दिया गया। और ऐसे नहीं कि किराए पे दे दिया तो प्रति महीने पैसे आएंगे, ऐसे नहीं है। उन्होंने कहा पैसे पहले सब डिपॉजिट कर दो और एक बड़ा रकम पहले डिपॉजिट कर दो। वो सबको अपने जैसे सोचते हैं कि तुम भाग जाओगे तो क्या होगा। तो इसलिए चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए, forty point two zero lakh rupees was first deposited by cheque. Cheque के माध्यम से दो चेक दिए गए, बीस दशमलव दस लाख रुपए के दो दो चेक देके राहुल जी और प्रियंका जी को ये रकम एफटीआईएल ने डिपॉजिट कर दिया इंदिरा फार्म को कि हम इतना रकम आपको देते हैं और ये रकम इंटरेस्ट फ्री है। चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए इंटरेस्ट फ्री हम आपके पास आपके घर में रख देते हैं ताकि आप उसमें से हर महीने लगभग सात लाख रुपए निकाल ले जो आपका रेंटल बनता है। ऐसा आपने कभी दुनिया में सुना है? एक फर्जी कंपनी जिसने एनएसईएल स्कैम किया, इतना बड़ा स्कैम हुआ, उसको रेंट दिया। बंधुओं, अब असली बात है, ये एनएसईएल स्कैम कब हुआ था, कब उजागर हुआ? July 2013 was the time when this NSEL scam came to the public front. Public को ये एनएसईएल स्कैम के बारे में, पूरा विश्व को इस एनएसईएल स्कैम के बारे में, जो करोड़ों का स्कैम था, मैं स्कैम की डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, राहुल गांधी जी जानते हैं कि उनकी परिवार कौन सी स्कैम में लिप्त थी। यह स्कैम 2013 जुलाई में जनता के सामने आया और यह कंपनी 2008 से जब यूपीए की सरकार आई थी तब से यह कंपनी चल रही थी, तब से स्कैम कर रही थी, तेरह में सामने आया। मार्च 2018 मोदी जी की सरकार बनने के बाद इस कंपनी एफटीआईएल पे रेड हुआ सीबीआई का और जिग्नेश शाह के ऑफिस उन पर भी रेड हुआ। अब एनएसईएल स्कैम मैंने कहा दो हज़ार तेरह जून में आया। राहुल गांधी और प्रियंका जी ने यह फार्म हाउस इस कंपनी को रेंट में किस ड्यूरेशन में दिया? जनवरी 2013 से अक्टूबर 2013, मतलब जून 2013 में पब्लिक डोमेन में आता है। शायद मैंने कहीं गलती से जुलाई बोल दिया था, ये जून है। जून 2013 में पब्लिक डोमेन में आता है और जनवरी 2013 से अक्टूबर 2013 तक इस फार्म हाउस को रेंट पे दिया गया एफटीआईएल कंपनी को, जो कि स्कैम की मास्टरमाइंड कंपनी थी। Question is, mister राहुल Gandhi, why were you profiting from a scam? एक स्कैम चल रहा था, एनएसईएल स्कैम चल रहा था, जिस समय आप ही की एजेंसीज पूछताछ कर रही थी, देश के सामने यह विषय आ चुका था, उसी कंपनी को आप लोन मतलब रेंट देते हैं, उनसे।